दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल एंड मोर चैनल में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम केबल के बारे में बात करेंगे। जैसा कि दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं केबल के ऊपर एक नंबर लिखा हुआ है। इस नंबर का क्या मतलब होता है, इस नंबर से आप केबल की डिटेल कैसे पता कर सकते हैं, इस विषय में आज हम बात करने वाले हैं।
जैसा कि केबल का यूज अलग-अलग एप्लीकेशन में होता है और एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग केबल की रेटिंग, केबल की डिटेल्स भी चेंज होती रहती है, तो उसके ऊपर जो नंबर लिखा होता है वो भी चेंज हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उदाहरण के लिए हमने एक केबल ली है, इस केबल के ऊपर A two X C E F Y लिखा है। इस केबल के ऊपर ये नंबर जो लिखा है, इस नंबर से हम केबल की सारी डिटेल पता कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर ए से केबल के नंबर की स्टार्टिंग हो रही है, तो ए का मतलब एल्यूमिनियम कंडक्टर को दिखाता है। जैसा कि केबल दो तरह की होती है, एल्यूमिनियम केबल और कॉपर केबल। तो यहाँ पर यदि ए लिखा है तो उसका मतलब होगा एल्यूमिनियम केबल। अब यहाँ पर टू एक्स लिखा है, टू एक्स का मतलब यह है कि टू टाइम्स इंसुलेशन है इस केबल के ऊपर, यानी इस केबल के ऊपर दो बार इंसुलेशन किया हुआ है और जो ये इंसुलेशन यह क्रॉस लिंक्ड पॉलीथिलीन का इंसुलेशन कहलाता है।
अब यहाँ पर केबल के ऊपर सी ई लिखा हुआ है। यहाँ पर सी ई का मतलब मेटेलिक स्क्रीनिंग से होता है। यदि यहाँ पर सी अकेला होता तो उसका मतलब है कि जो मेटेलिक स्क्रीनिंग करी गई है वह पूरी केबल पे एक ही करी गई है, यानी तीनों आर वाई बी को मिलाकर एक स्क्रीनिंग करी गई है। स्क्रीनिंग के अंदर कॉपर की पत्ती का यूज होता है। कॉपर की बहुत पतली सी एक पत्ती होती है जो केबल के चारों तरफ लिपटी हुई होती है। यहाँ पर इस केबल में आप देख सकते हैं सी के साथ ई भी जुड़ा हुआ है, तो इसका मतलब है कि जो केबल पे स्क्रीनिंग करी हुई है वह प्रत्येक कोर पर अलग-अलग है, यानी कॉपर की जो पत्ती लगाई हुई है वो तीनों कोर पे हमें देखने को मिलेगी। बेसिकली जो ht cable होती है उसके अंदर मेटेलिक स्क्रीनिंग का यूज किया जाता है और ये मेटेलिक स्क्रीन कॉपर की होती है और बहुत ही थिन प्लेट होती है। अब इस केबल पर एफ लिखा हुआ है। एफ का मतलब आर्मरिंग से है। जो भी ht cable या फिर एल टी केबल होती है उनके अंदर एक आर्मर वायर डाला जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से आर्मर वायर होता है और ये केबल को मजबूती देने के लिए अंदर लगाया जाता है। इस आर्मर वायर को दिखाने के लिए केबल पर एफ लिखा हुआ है, यानी ये जो केबल है यह आर्मर्ड केबल है। बहुत सारी केबल आती है जिनके अंदर हमें आर्मर्ड की ज़रूरत नहीं होती है, तो वहाँ पर एफ नहीं होता है।
केबल के अंदर आर्मरिंग तीन तरह की हो सकती है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं डब्लू का मतलब है राउंड स्टील वायर आर्मरिंग, यानी यदि राउंड कलर के वायर आर्मरिंग में यूज होंगे तो वहाँ पर डब्लू लिखा होगा। यदि केबल के ऊपर डब्लू डबल बार है तो इसका मतलब है कि स्टील वाली जो आर्मरिंग है वह केबल के अंदर दो बार करी हुई है। और यदि एफ है तो एफ का मतलब है कि स्टील वाली जो आर्मरिंग है उसके अंदर फॉर्म्ड स्टील का यूज किया गया है। फॉर्म्ड स्टील का मतलब ये होता है कि स्टील स्ट्रिप के रूप में केबल के अंदर डाली गई है।
और यदि एफ डबल बार होगा तो उसका मतलब है कि केबल के अंदर जो आर्मरिंग है वह स्ट्रिप वाली है और उसकी डबल लेयर केबल के अंदर यूज करी हुई है। और यदि केबल के ऊपर डब्ल्यू ए लिखा है तो उसका मतलब है कि एल्यूमिनियम के राउंड वायर उस केबल में आर्मरिंग के रूप में यूज किए हुए हैं। अब हम ज़्यादा क्लियरिटी से समझने के लिए केबल के ऊपर जो कोड लिखा हुआ है उसको थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। मान लीजिए कोई केबल है, उस पर ए वाई वाई लिखा है तो उसका मतलब है कि उस केबल में एल्यूमिनियम कंडक्टर यूज किया हुआ है और पीवीसी का इंसुलेशन है और आउटर शील्ड भी पीवीसी की है। और यदि केबल का code A Y W Y है तो उसका मतलब है कि केबल के अंदर एल्यूमिनियम कंडक्टर है, पीवीसी इंसुलेटेड है, गैल्वेनाइज्ड राउंड स्टील के आर्मर्ड वायर उसके अंदर यूज किए गए हैं और उसकी जो आउटर सेल है वह भी पीवीसी की है।
और यदि केबल के ऊपर A Y F Y code छपा है तो इसका क्या मतलब है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने ए के बारे में समझ लिया, वाई के बारे में भी समझ लिया है। अब हम एफ़ के बारे में समझ लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं केबल के अंदर एफ़ लिखा है। एफ़ का मतलब है कि केबल के अंदर जो आर्मर्ड वायर यूज किए गए हैं उनका जो शेप है वह फ्लैट टाइप का है और आर्मर्ड वायर जो है वह गैल्वेनाइज्ड स्टील के हैं। यहाँ पर हमने और भी केबलों के कोड लिए हैं और कोड का डिस्क्रिप्शन यहाँ पर हमने दे दिया है। यहाँ पर आप कोड का डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, केबल पर लिखे हुए इस कोड की सहायता से आप केबल की बहुत सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। यदि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much.